हेलो फ्रेंस, वन्स अगेन, वेलकम बैक टू माय चैनल, कैसे हैं आप सभी, उम्मीद करती हूँ, आप सभी अच्छे होंगे, और सुरक्षित अपने घरों में होंगी फ्रेंस, आज का वीडियो होने वाला है, बहुत ही जादे इंटरस्टिंग, विकॉस आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ, कि किस तरह आप घर बैठे, सिर्फ दो चीजों की मदद से बना सकते हैं, एक नहीं, दो नहीं, बलकि धेर सारी मैट लिपस्टिक्स, जी ही लग रही है, यह मोर देन वन आवर से मैं इसे लगा रखी है, यह मैंने खाना भी खाया है, यह जरा सी भी नहीं चूपी है, आप देख सकते हैं, इसका जो लुक है, वो एक बिल्कुल ही मैट लिपस्टिक का रहा है, तो आज मैं आप लोगों के साथ यही शेयर करने जा तो चलिए इसे हम साफ कर लेते हैं, देखिए फ्रैंस यह जल्दी छूड भी नहीं रही है, तो इससे आप इसकी लॉंग लास्टिंग का अप अंदाजा लगा सकते हैं, देखिए, मैंने इसे रिमूव किया, एन फ्रैंस इस लिपस्टिक को बनाने के लिए हमें चाहिए ओली लिप बाम, तो इस लिप बाम आप यहां पर किसी भी ब्रैंड का ऊण सकते हैं, मैं तो यहां पर ब्लू हेवन का लिप बाम जो की काफी काफी रीजनेबल है, वो यूज कर रही हूं, आप सभी के पास आईशाड़ के लिएपनी लिए आप लोग जो भी आईशाड़ ताकि आप लोगों को विश्वास हो सके कि यह जो वीडियो है यह बिल्कुल ही जैन्विन है एंड जो भी है वो बिल्कुल ही आप लोगों के सामने हैं तो आप देख सकते हैं इसमें बहुत सारे colors हैं इसमें glossy colors भी है matte colors भी हैं तो मैं matte colors आप लोगों को apply करके दिखाऊंगी then glossy भी दिखाऊंगी तो चलिए हमें सबसे पहले यह करना है कि सबसे पहले हमें lip balm को अपने lips पर अच्छी तरह से लगा लेना है मैं हातों सही लगा रही हूँ आप देख सकते हैं मैंने lip balm लगा लिया है then friends अब हम सबसे पहले मैं apply करती हूँ friends यह pink color आपको लगा के दिखाती हूँ यह pink color मैंने लिया मैं यहां से brush की मदद से use कर रही हूँ आप चाहें तो हातों से भी लगा सकते हैं यह देखिए मैंने brush में ले लिया है और इससे हम हमा आप देख सकते हैं आप आप देख सकते हैं फ्रैंस हमारी lipstick लग गई है pink color की यह काफी देखिए कितनी अच्छी लग रही है बहुत जादा dark भी नहीं दिख रही है बहुत जादा light भी नहीं लग रही है यह देखिए यह थी हमारी first lipstick चलिए हम इसे भी remove करते हैं अगें मैंने इसे remove कर दिया है चलिए अब हम दूसरे try करते हैं तो चलिए हलका सा लिबाम लगाएंगे इस time मैं आपको fingers लगा के बताती हूँ तो चलिए अब हम apply करते हैं यह orange shade यह जो reddish सा orange shade है इसे लगाते हैं तो इसे मैं fingers लगाऊंगी तो देखिए सबसे पहले मैंने इस fingers पर लिया इस तरह से इसे लगा लिए देख सकते हैं दोस्तों कितना प्यारा लग रहा है यह कितना प्यारा खुल के आ रहा है और बहुत ही beautiful लग रहा है इससे आपको कोई side effect भी नहीं है because अगर आप अच्छी company की अच्छी quality की eyeshadow kit यूज़ करिए इसमें कोई सड़क्षाब यूज़ मत करिए अच्छी quality का यूज़ करिए तो देखिए कितना अच्छा लग रहा है यह चलिए अब दूसरा ट्राइ करते हैं चलिए मैं इसे भी पोच्टी हूँ अब अब हम दूसरा ट्राइ करते हैं अगेन थोड़ा सा लिबबम लगा लेती हूँ चलिए इस बार अब कौन सा शेड लगाऊं चलिए अब हम ब्राउन शेड चलिए परपल शेड प्राइ करते हैं यह परपल वाला लगाते हैं अगेन मैं इससे भी फिंगर से ही लगा के दिखाती हूँ आपको देखिए यह तो मेरी ड्रेस में भी मैच कर रहा है पूरा यह देखिए दोस्तों कितना प्यारा लग रहा है चलिए वन मोर दिखाती हूँ आपको इससे भी रिमूव करती हूँ वही प्रोसेस है थोड़ा सा लिब बाउंड लगाते हैं चलिए इस बार में आपको थोड़ा सा ग्लॉसी कलर लगा के दिखाते हैं तो आप देख सकते हैं कॉपर शेड है ब्राउन इस्षा इसे ट्राइ करते हैं चलिए वाउ देखिए फ्रैंस कैसा लग रहा है इसे आप नाइट में अगर आप किसी पार्टी में जा रहे हैं या फंक्शन में जा रहे हैं तो इसे जरूर लगा सकते हैं यह देखिए कैसा लग रहा है चलिए अब लास्ट एक और आपको लगा के दिखाती हूँ चलिए अगेन हम लगाते हैं लिब बाम अब दोस्तों अब हम ट्राइ करते हैं कौन सा करें कौन सा करें तो दोस्तों मैं आपको यह वाला शेड लगा के दिखाते हैं यह देखिए बहुत ही प्यारा सा शेड है यह गाजरी सा कलर है जो आज कल काफी इंट्रेंड भी है कि यह देखिए दोस्तों वितिन दो इवन सेकंड ही हमारी लिप्स्टिक लग गई है और चलिए यही था मेरा लास्ट सेड और आपको मेरा आज का वीडियो पसंद आया होगा यही था मेरा आज का वीडियो उम्मीद करते हुआपको पसंद आया होगा तिल दन कीफ वाचिंग एप्यपी टेकर यहा झाल